नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोगों का कल से आपका एडुटेरिया का करंट अफेयर शुरू हो गया है। आप सभी को पता होना चाहिए कि अभी एडुटेरिया का करंट अफेयर लॉन्च किया गया है जो आपका अर्धवार्षिक है, ठीक है। यहाँ पे अर्धवार्षिक निकाला गया है, यानी हाफ ईयरली देखा जाए तो सिक्स मंथ का आपका यहाँ पे करंट अफेयर निकाला गया है। ये जो आपका करंट अफेयर है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको रेलवे, एसएससी, बैंक, दरोगा आदि परीक्षाओं के लिए देखा जाए तो सभी के लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। आपको करना क्या है कि इसमें आप देख पा रहे होंगे कि आपको टॉप 800 प्लस आपको यहाँ पे MCQ के फॉर्म में देखने को मिलेगा और ये आपको 16 प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेगा डेली, यानी 16 दिन में 16 प्रैक्टिस सेट में कंप्लीट करा दूंगा। तो आप सभी लोगों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। बस आपको करना क्या है कि वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है और अपना एक लाइक करके जाना है, क्योंकि आपका एक लाइक बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है मेरे लिए, ठीक है। आपका सपोर्ट चाहिए तभी मैं आपको डेली बेस पे ये वीडियो प्रोवाइड करा सकता हूँ। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। क्या है पहला प्रश्न आज का, देख लेते हैं। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं कि हाल ही में किस संस्था के द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है? बताइए, नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है हाल ही में किस संस्था के द्वारा? तो देखा जाए तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी IFFCO के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। क्या लॉन्च किया गया है? तो नैनो यूरिया लिक्विड, ठीक है। आ, आ, आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है कि निम्नलिखित में से किस संस्था ने दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना के निर्माण की योजना बनाई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गूगल। क्या हो जाएगा? गूगल। हाल ही में किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना की शुरुआत किया है? कौन सा योजना है? तो कवच व्यक्तिगत ऋण योजना। तो आप सभी लोग याद रखिएगा SBI bank हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी ICMR द्वारा घर पर कोविड नाइन्टीन के जांच के लिए किस रैपिड एंटीजन टेस्ट किट को मंजूरी दी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोविसेल्फ हो जाएगा। आप सभी लोग इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा नौ देशों के भारतीय दूतावासों में वन स्टॉप सेंटर खोले जाने की घोषणा किया गया है? कौन सा घोषणा किया गया है? तो वन स्टॉप सेंटर। तो आप सभी लोग याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मनरेगा के तहत कार्य दिवस संस्था को 100 से बढ़ा करके 150 कर दिया है?
चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो डी हो जाएगा, उत्तराखंड आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई दिल्ली में विश्व पुस्तक मेला के उनतीसवें संस्करण का आयोजन का थीम के साथ किया गया है, यानी कौन से थीम के साथ ये उनतीसवें संस्करण का आयोजन किया गया है। चलिए बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोगों को कम से कम यहाँ पे 40 प्लस क्वेश्चन सही करना है। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर देखा जाए तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 हो जाएगा। अगला प्रश्न है question number eight, by many a happy accident recollection of a life, इसके लेखक कौन है? तो देखिए इसका आंसर देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, मोहम्मद हामिद अंसारी हो जाएगा। आप सभी लोग इसको नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। By many a happy accident recollection of a life. ठीक है, आगे देखते हैं। जनवरी 2021 में देश का पहला फायर पार्क किस राज्य में शुरू किया गया है? कौन सा पार्क है? तो फायर पार्क है। तो नाम याद रखिएगा, आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, उड़ीसा राज्य आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस देश ने पेरिस जलवायु समझौते में पुनः शामिल होने का निर्णय लिया है? क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस समाचार पत्र को champion publisher of the year 2020 का खिताब, खिताब दिया गया है? कौन सा खिताब दिया गया है? तो champions publisher of the year 2020 का। तो आप सभी लोग आंसर याद रखिएगा, द हिंदू ग्रुप हो जाएगा, यानी आंसर आपका ए हो जाएगा। लाइफ यानी लाइट हाउस परियोजना का संबंध किससे है? लाइट हाउस, इसका सभी लोग आंसर करेंगे। इसका आंसर क्या होगा? तो पर्यावरण अनुकूल मजबूत घर प्रदान करने से यह संबंधित हो जाता है, यानी डी उत्तर हो जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश द्वारा महिला शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना शुरुआत की गई है? चलिए बताइए कौन से केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर सभी लोग करिएगा तो आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, आप इसको नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन हेतु किस ऐप को लॉन्च किया गया है?
तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका ए हो जाएगा, कोविन हो जाएगा। और यहाँ से कोविड जो आपका एक और आरोग्य सेतु है उससे भी आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो अगर आप चाहते हैं तो कोविड कोवैक्सीन कोविन से भी कर सकते हैं या फिर आरोग्य सेतु से भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी घोषित किया गया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका नई दिल्ली हो जाएगा, यानी ए आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 15 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 कहता है कि गोवा में आयोजित इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश के रूप में किसे यानी किस देश को चुना गया है? इक्यावनवें राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका डी हो जाएगा, बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, देखिए इसका pdf मिलेगा, pdf के लिए परेशान न होइएगा, थोड़ा सा समय दीजिए, ठीक है। पूरा बुक को स्कैन करके आपको pdf के रूप में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगला प्रश्न है कि जर्मन संस्था द्वारा जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, दोनों सही है। देखिए इस सूचकांक में प्रथम स्थान मोजाम्बिक को प्राप्त हुआ है। इस सूचकांक में भारत का स्थान देखा जाए तो सातवां है भारत का स्थान। अगला प्रश्न है कि काजा कलास को हाल ही में किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? काजा कलास। तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका ए हो जाएगा, एस्टोनिया, यानी एस्टोनिया आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस बैंक ने महिला उद्यमियों के लिए स्मार्ट अप उन्नति कार्यक्रम की शुरुआत किया है? चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर देखा जाए तो आपका सी उत्तर हो जाएगा, H D F C bank हो जाएगा। आप सभी लोग इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा वृद्धजनों को पोषण उपलब्ध कराने हेतु किस अभियान की शुरुआत किया गया है? तो उस अभियान का नाम है आपका ऑप्शन ए वृद्धजन पोषण मिशन हो जाएगा, यानी ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 कि हाल ही में किस देश ने कोविड महामारी से बचाव हेतु पहले स, पहले सबसे बड़े टीकाकरण क्लिनिक की शुरुआत किया है? आंसर हो जाएगा option D New Zealand. Next question है कि किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन वॉरियर वॉरियर मेमोरियल स्थापित करने की घोषणा किया है?
तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका सी हो जाएगा, उड़ीसा राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुजरात में निर्मित दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर देखा जाए तो आपका नरेंद्र मोदी हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में महाराजा सुहेल देव का स्मारक की आधारशिला वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रखी है? तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, बहराइच हो जाएगा, यानी डी उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत आने, भारत अपने किस पड़ोसी देश में सहतूत बांध यानी लाल, आ, लालंदर बांध का निर्माण कर रहा है? तो लालंदर बांध देखा जाए तो आंसर आपका यहाँ पे अफगानिस्तान हो जाएगा, यानी डी उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार जुलाई 2021 से एनडी जैसी किस कंपनी ने मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष बनेंगे? तो एनडी जैसी मैंने पिछले करंट अफेयर में देखा, यानी स्पीडी में मैंने आपको करा दिया था, अमेजॉन हो जाएगा, यानी बी उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में किस सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो मैंने ये भी आपको करा दिया था, आप सभी लोगों को पता ही होगा। इसका आंसर देखा जाए तो आपका अक्षय कुमार हो जाएगा, यानी सी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 कहता है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री को Skoch chief minister of the year पुरस्कार दिया गया है? चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। देखिए इसका आंसर 28 का देखा जाए तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा, यानी सी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो करेक्ट आंसर 29 का देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, मानसा वाराणसी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मानसा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में इसरो द्वारा जारी घोषणा के अनुसार चंद्रयान थ्री को किस वर्ष प्रक्षेपित किया जाएगा? करेक्ट आंसर क्वेश्चन नंबर थर्टी का देखा जाए तो 2022 हो जाएगा, यानी बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। फरवरी 2021 में किस खिलाड़ी को तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल दिया गया है?
करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ कहाँ के खिलाड़ी हैं देखा जाए तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। हाल ही में क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कहता है कि हाल ही में किस राज्य में विश्व के सबसे प्राचीन पशु जो पशु है वो जीवाश्म की खोज किया गया है? चलिए बताइए वो राज्य कौन सा है? तो राज्य का नाम याद रखिएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा, यानी एमपी आपका राइट आंसर यहाँ पे थर्टी टू का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने डकैत संग्रहालय बनाने की घोषणा की गई है? करेक्ट आंसर आपका देखा जाए तो डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2021 में आयोजित 82वां राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? देखिए इसका आंसर आपका मनिका बत्रा हो जाएगा, यानी ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईपीएल 2021 में सबसे महंगे खिलाड़ी बने क्रिस मॉरिस का संबंध किस देश से है? तो क्रिस मॉरिस का संबंध सभी को पता ही होगा, कहाँ से है बताइए। तो आपका उत्तर बी हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका, यानी राइट आंसर देखा जाए तो आपका बी उत्तर हो जाएगा। आप क्रिस मॉरिस को याद रखिएगा। फरवरी 2021 में भारत ने किस देश के साथ अरब सागर में नौसैनिक अभ्यास पैसेक्स किया है? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका राइट आंसर देखा जाए तो आपका डी डी हो जाएगा, इंडोनेशिया आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस राज्य में पोंगल उत्सव का आयोजन किया गया है? पोंगल उत्सव, तो पोंगल उत्सव से याद रखिएगा तमिलनाडु आंसर हो जाएगा, यानी बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लेटफार्म का निर्माण किस देश में किया जा रहा है? चलिए बताइए इसका आंसर कौन करेगा और सबसे पहले कौन करेगा? तो सबसे पहले सभी लोगों ने कर दिया होगा ऑप्शन सी सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। 2021 में होने वाले तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश द्वारा की जाएगी? बताइए कौन से देश के द्वारा तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता किया जाएगा? तो उसका आप सभी लोग नाम याद रखिएगा, भारत हो जाएगा, यानी अपना भारत, ये उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस उत्तरी अमेरिकी देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है?
तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अल सल्वाडोर हो जाएगा। आप सभी लोग याद रखिएगा अल सल्वाडोर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 41 कि हाल ही में किस देश में फ्रीडम, फ्रीडम पिनएप्पल अभियान चर्चा में रहा है? 41 का आंसर देखा जाए तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? तो देखा जाए तो आंसर बी हो जाएगा, ताइवान चर्चा में रहा है फ्रीडम पिनएप्पल, ठीक है, पाइनएप्पल बोलिए इसको, फ्रीडम पाइनएप्पल। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश 2020-21 में भारत का शीर्ष व्यापार भागीदारी या फिर भागीदार देश बना है? तो क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर देखा जाए तो सी हो जाएगा, यानी चीन आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, इसको आप नोट करिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश है जहां सभी सरकारी विभागों में इलेक्ट्रिक वाहनों का उपयोग किया जाएगा? तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका बी हो जाएगा, दिल्ली राइट आंसर हो जाएगा, इसको आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जापान के किस देश के सहयोग से भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन शुरू किया गया है? कोयला रंग का कौन सा है? भूरा कोयला है, ठीक है, यानी भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन शुरू किया गया है। तो उस आ, तो याद रखिएगा किसके सहयोग से, तो आंसर आपका 44 का डी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया के सहयोग से। आगे देखते हैं, कोविशील्ड तथा कोवैक्सीन के बाद भारत सरकार ने किस वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग को मंजूरी दिया है? अगर आप सभी लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाया है तो ज़रूर लगवाइएगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक हो जाता है। तो स्पुतनिक 5 हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। हाल ही में चीन ने किस देश के साथ अपने आर्थिक समझौते को निलंबित कर दिया है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, यानी आंसर आपका 46 का ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में ईरान ने किस देश को फर्जाबाद बी गैस परियोजना से बाहर कर दिया है? 47 का आंसर क्या होगा? तो 47 का आंसर देखा जाए तो आपका भारत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा सेहत ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है? ओपीडी पोर्टल, चलिए बताइए, सेहत ओपीडी पोर्टल देखा जाए तो रक्षा मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है, आंसर आपका डी हो जाएगा। जैस्मिन हैरिसन हाल ही में अटलांटिक महासागर को पार करने वाले विश्व की सबसे कम उम्र की महिला बनी, उनका संबंध किस देश से है?
चलिए बताइए उनका संबंध कौन से देश से हो जाता है? तो आंसर आपका बी हो जाएगा, ब्रिटेन से हो जाता है, यानी बी हो जाएगा आंसर। अगला प्रश्न है कि 2021-22 के केंद्रीय बजट में विनिवेश के माध्यम से कितना धन जुटाने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये लक्ष्य जो रखा गया है एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का यहाँ पे 50 क्वेश्चन समाप्त हो जाता है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जो लोग चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल से जुड़ जाएं ताकि उनको जो रेगुलर का अपडेट है वो मिलता रहेगा टाइम टू टाइम। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।